Good evening everyone, my name is Vishal. Our watch list for tomorrow session is ready, but before that एक बार आज के सेशन के लिए स्टॉक्स हमने वॉच लिस्ट किए थे उनके बारे में जान लेते हैं। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, आज मार्केट पूरा गैप अप ओपन हुआ था और उसी के साथ हमारे सारे वॉच लिस्टेड स्टॉक्स आज गैप अप ओपन हुए थे। अगर हम अपोलो टायर छोड़ते तो बाकी के जितने भी सारे स्टॉक्स हैं हमारे डायरेक्शन में बहुत अच्छा खासा एक रैली की है। uh, जिस तरीके से एस्ट्रल में हमने थोड़ा सा शॉर्ट साइड पे देखा था पोजीशन, गुजरात नर्मदा वैली में हम अपसाइड ही प्लान करके चल रहे थे। हिंदुस्तान कॉपर में again we were bullish. Indian Energy Exchange that is I X, I X में भी हम यहाँ पर गैप क्लोजिंग का एक प्लान कर रहे थे। uh, ये सारे स्टॉक्स आज दो परसेंट, तीन परसेंट, चार चार परसेंट तक हमें रैली दिए हैं, हमारे डायरेक्शन में गए, but rules are rules, I will stick to them. यहाँ पर गैप अप ओपन हुआ था और उसकी वजह से हमारे सारे स्टॉक्स आज trading के लिए इनवैलिड रहे। But that's okay, let's see कल के लिए हमारे पास अभी क्या है। So starting with Bank of Baroda. Bank of Baroda में यहाँ पर आज थोड़ा सा एक अप मूव यहाँ पर दिखा है, बट इसमें जो वॉल्यूम है ये वॉल्यूम अभी भी इतना स्पाइक नहीं है जो कि एक ब्रेकआउट के आसपास आना चाहिए था। uh, अभी भी शायद हो सकता है ये एक्यूमुलेशन फेज में ही हो और अभी भी इसका जो एक uh, <clears throat> जो ब्रेकआउट है वो ब्रेकआउट का पेंडिंग लेवल जो रहेगा वो कहीं ना कहीं 196.50 के ऊपर का रहने वाला है। सो डेफिनेटली हमारा जो बाइंग लेवल होगा वो बाइंग लेवल कहीं ना कहीं 196.50 के ऊपर ही हम इसका बाइंग प्लान करेंगे और इसमें अपसाइड डायरेक्शन में यहाँ पर थोड़ा सा प्लान हमारा पहला मूवमेंट रहेगा। सो 196.50 के ऊपर with the stop loss of one rupee let's target one is to one, one is to two, one is to three on the upside. But in that case अगर मार्केट वही नीचे की तरफ आ जाता है तो नीचे की तरफ हम इसी स्टॉक को यहाँ पर वन नाइन्टी फोर के पास यहाँ पर प्लान करेंगे with the stop loss of again one rupee. यहाँ पर हम डाउन साइड में one is to one, one is to two, one is to three plan करके चलेंगे। अगर दोनों साइड में कहीं पर भी एक्सटेंड एक्सटेंडेड मार्केट मूवमेंट हमें देखने के लिए मिलता है तो we will use trailing stop loss method और उसी हिसाब से हम प्रॉफिट को अपना थोड़ा सा मैक्सिमाइज करते जाएंगे। The second stock here is H C L technology. H C L technology में आज most of the I T sectors में जो सारे स्टॉक्स हैं वहाँ पे रैली अच्छी खासी देखी गई है। uh, अगर हम इसकी एच सी एल टेक्नोलॉजीज़ की प्रेफरेबली बात करें तो यहाँ पर ऑलमोस्ट फोर परसेंट का इसमें एक रैली देखने मिला है। That too after opening flat. यहाँ पर जितने भी सारे रेजिस्टेंसेस हैं सारे रेजिस्टेंस तोड़ा है, ट्रेंड लाइन यहाँ पर ब्रेक हो चुका है। यहाँ से प्राइमरी डायरेक्शन हमारा डेफिनेटली अपसाइड का रहने वाला है। वन टू थ्री फाइव के ऊपर with the stop loss of just four points हम अपसाइड में one is to one, one is to two, one is to three plan करके चलेंगे। बट uh, यही यहाँ पर जो एक वॉल्यूम है ये वॉल्यूम यहाँ पे ज़्यादा कुछ इंडिकेशन नहीं दे रहा है। सो, अगर हमें बात करना हो इससे पहले जब मार्केट एक बार यहाँ पर देखते हैं हम तो ऑलमोस्ट फोर परसेंट के आसपास गया था ऑन फोर्टीन ऑफ जुलाई। अभी आप इस दिन का अगर वॉल्यूम देखोगे या फिर इससे सॉरी इसके एक दिन पहले का थर्टीन ऑफ जुलाई का अगर हम देखते तो यहाँ पर मार्केट ऑलमोस्ट फ्लैट था। I remember this day इसका रिजल्ट आया हुआ था और रिजल्ट आते ही प्रायर डे में रिजल्ट आया हुआ था, यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग दिया था और इसमें ये जो वॉल्यूम का स्पाइक था, this volume spike is something जो हमें एक, एक प्रूफ की तरह हमें यहाँ पर भरोसा दिलाता है कि यहाँ से मार्केट में एक आप डायरेक्शन कोई भी तरीके का हो, अगर थोड़ा सा रेड कैंडल का बनता तो यहाँ पर हम थोड़ा सा डाउन साइड के लिए प्लान करते हैं, बट this volume यहाँ पर सजेस्ट कर रहा था कि यहाँ पर आप थोड़ा सा अपसाइड लेके चल सकते हो। अब वही कंपेरेटिवली आप जो देखोगे तो आज का वॉल्यूम इसमें जो है वो वॉल्यूम सेटिस्फाइंग नहीं है। तो यहाँ पर हमारा क्या प्लान होना चाहिए ऐसी सिचुएशन में? यहाँ पे क्या होता है, ब्रेकआउट के चलते बहुत सारे रिटेलर्स इसमें बाय कर लेते हैं and what happens is retailers के पास सबसे कम पेशेंस होता है, हम रिटेस्ट वगैरह समझ नहीं पाते एंड ऑन that case यहाँ पर यही मार्केट में जो एक स्टॉक होता है ये स्टॉक हमें रिटर्न आता हुआ दिखता है। तो हम इसमें क्या करेंगे, one one thousand two hundred and twenty two के नीचे with the stop loss of again four points हम इसे डाउन साइड के लिए ट्रेड करेंगे। अभी नीचे की तरफ हमें stop loss एक्चुअली में बहुत माइनर सा लगता है। रीज़न क्या है इसके पीछे का? इसके पीछे का रीज़न बस इतना है कि मार्केट में जैसे ही थोड़ा बहुत पैनिक क्रिएशन होगा, पैनिक क्रिएशन में ये स्टॉक पूरा का पूरा जो भी आज इसमें जो भी वॉल्यूम आया था, जो भी लोग यहाँ पर एंटर किए थे, सारे लोग यहाँ पर एग्जिट के लिए दौड़ेंगे। अपना अपना प्रॉफिट बचाना चाहता है, कोई अपने लॉसेस बचाना चाहता है, तो इसी के हिसाब से यहाँ पर हम दोनों डायरेक्शन प्लान करके चल सकते हैं। I D F C first bank is one another stock यहाँ पे। I D F C first bank में यहाँ पर आज एक गैप अप ओपन हुआ था। गैप अप ओपन होने के बाद again it's all time high level, तो यहाँ पर definitely upside should be our first first movement, ठीक है। हमें जो अपसाइड के लिए सबसे पहले देखना चाहिए, बट यहाँ पे आज भी वॉल्यूम जो है बहुत यूजुअल सा है, हालांकि यहाँ पर अपसाइड में ही हो रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये स्टॉक अगर 99 रुपीज़ के ऊपर जाता है तो यहाँ पर 0.5 पैसे का stop loss डाल के यहाँ पर हम अपसाइड में one is to one, one is to two, one is to three plan करके चलेंगे। बट इन केस अगर क्योंकि इसमें वॉल्यूम नहीं है और थोड़ा बहुत रिटर्न आता है और ये गैप ओपनिंग हुआ था, तो कहीं ना कहीं ये गैप कवर करने का मार्केट कोशिश करेगा। हो सकता है कल करे, हो सकता है एक साल के बाद करे, बट अगर ये कल करता है तो ये हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा below 97 rupees, actually below 97.5 rupees. यहाँ पर हम with the stop loss of again 0.5 rupees हम डाउन साइड में one is to one, one is to two, one is to three plan करके चल सकते हैं। एक्सटेंडेड मार्केट मूवमेंट के लिए एज यूजुअल हम थोड़ा सा ट्रेलिंग stop loss को यहाँ पर यूज़ करते चलेंगे। Ultra cement company, UltraTech cement में यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आज एक बुलिश मोमेंटम दिया है, बट यूजुअली आप देखोगे अल्ट्राटेक में जो इस तरीके के मोमेंट होते हैं उसके बाद में एक फॉलो बाइंग बहुत रेयरली आता है।
सो अगर हम देखते हैं तो आज UltraTech was up by almost four percent. So historical data इसके साथ कैसे स्टडी किया जा सकता है? अगर हम प्रायर देखते तो यहाँ पर थ्री परसेंट था, उसके बाद मार्केट में थोड़ा सा पॉज लेने का मूवमेंट आया, इससे पहले यहाँ पर था but next day gap up open हुआ। तो इससे हमें फेवरेबल सिचुएशन बनाने के लिए क्या करना है, अगर by chance market flat open होता है और कहीं ना कहीं ये eight thousand four eight thousand four hundred and ninety से नीचे आ जाता है तो with the stop loss of just ten to twelve, ten to fifteen points यहाँ पर हम डाउन साइड में one is to one, one is to two, one is to three plan करेंगे। हो सकता है स्टॉक ऊपर की तरफ चला जाए, that is well and good, but हमारा जो डायरेक्शन इसमें क्या होना चाहिए कि पैनिक लोगों का पकड़िए और उसके डायरेक्शन में कीजिए, आपका यहाँ पर stop loss कम हो जाएगा। अपसाइड में प्रॉब्लम क्या है, कमोडिटी का स्टॉक है, न्यूज़ की वजह से ऊपर गया था, हो सकता है कल न्यूज़ फेड फेड आउट हो जाए, जो भी इनके सीमेंट के प्राइसेस बढ़ने वाले इंफ्रास्ट्रक्चर के। This is actually the news जो कि क्वार्टरली रिजल्ट्स के बाद में यहाँ पर इफेक्ट में आएगी, क्वार्टरली रिजल्ट के बाद में सबको यहाँ पर वो इम्पैक्ट दिखने वाला है। बट यहाँ से जो बाइंग है, ये बाइंग जब इंस्टीट्यूशन करता है तो इस तरीके का वॉल्यूम नहीं दिखाई देता, volume are somewhere like this. So यहाँ पे हम कल बस इसे पर्टिकुलरली शॉर्टिंग के लिए देखेंगे। अगर अपसाइड जाता है that's okay, let's not take that view at all. Next and last stock here is Balrampur Chini, again one stock with heavy news. आज सुबह सुबह काफ़ी सारे ग्लोबल क्यूज की वजह से यहाँ पर सारे शुगर stocks ऊपर की तरफ जा गए हैं। जो भी इथेनॉल का यहाँ पर प्राइस बढ़ा है, एक्सपोर्ट हमारा शायद इस बार बैन होने वाला है। So all of those news यहाँ पर थोड़ा बहुत मार्केट में ट्रिगर किए थे। तो हमारा प्राइमरी इसमें हम क्या कर, क्या रखेंगे, क्योंकि अभी इसके साथ आप जब चार्ट पैटर्न को ऐड करते हो, यहाँ पर एक एक्यूमुलेशन जोन था, यहाँ पर एक कंसोलिडेशन का जोन था, इस तरीके के यहाँ पर रेंज को ब्रेकआउट दिया है, अच्छा खासा वॉल्यूम है। तो डेफिनेटली फर्स्ट टाइम हम क्या करेंगे, फर्स्ट चीज़ हमारे दिमाग में क्या आनी चाहिए, बॉस अगर ये आज का हाई क्रॉस कर लेता है तो यहाँ पर हम अपसाइड के लिए प्लान करेंगे 409 के ऊपर with this stop loss of just two rupees. यहाँ पर हम अपसाइड में one is to one, one is to two plan करके चलेंगे। बट इन केस ये रिवर्स होता है तो हम क्या करेंगे, four zero, four zero four के आसपास, actually four zero, right four zero four के आसपास इसे with the stop loss of again one, one, one rupees enough, यहाँ पर हम डाउन साइड में one is to one, one is two, one is to three plan करके चलेंगे, क्योंकि अगर न्यूज़ का स्टॉक है तो हो सकता है अगर रिवर्स आए, अगर रिवर्स आएगा तो जिन भी लोगों ने न्यूज़ की वजह से स्टॉक लिए वो यहाँ पर पैनिक होंगे और यहाँ पर उनको एग्जिट के लिए बहुत अर्जेंसी में uh, सब सारे stocks अपने निकालने पड़ेंगे। And that is our momentum to catch on for the intraday. So with this, I'll, uh, I'll end the watch list here. Uh, thank you so much for joining in. Hope you will have a great, uh, trading session tomorrow. Thank you.